हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। डियर स्टूडेंट्स, आज की video RBSE board class twelfth drawing के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ एक महत्वपूर्ण मॉडल पेपर जो आपके एनुअल एग्जाम में बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है। तो स्टूडेंट्स, वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और इसी तरह की और वीडियोज़ अगर आप चाह चाह रहे हो देखना मेरे चैनल पे तो आप बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो देखिए स्टूडेंट्स, आपकी जो वार्षिक परीक्षा होने वाली है चित्रकला की, उसमें आपको टाइम मिलने वाला है तीन घंटे पंद्रह मिनट और जो पेपर होगा वो चौबीस नंबर का होगा। तो ये जो पेपर है सेम इसी तरह का पेपर आपको वार्षिक परीक्षा में भी देखने को मिलेगा। सबसे पहले कुछ इंस्ट्रक्शंस होगी स्टूडेंट्स के लिए, वो आप अच्छे से यहाँ पढ़ सकते हो और यही इंस्ट्रक्शंस आपको मेन पेपर में मिलने वाली है। तो आप अच्छे से देख लीजिए इंस्ट्रक्शंस है, और इंस्ट्रक्शंस जैसे ही आप पढ़ लोगे तो आप पाओगे कि आपका जो चित्रकला का जो पेपर है वो अलग-अलग सेक्शन के अंदर डिवाइड होगा। सबसे पहले सेक्शन ए, खंड ए के रूप में जो होगा उसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन दिए होंगे। तो आप देख सकते हो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, जो कि प्रत्येक क्वेश्चन आधा नंबर का होगा। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है इसके अंदर, जैसे महावीर का जन्म चित्र किस ग्रंथ के अंदर है, दूसरा राजपूत चित्रकला पुस्तक के रचयिता कौन है, उसके बाद जहांगीर का सपना चित्र किस चित्रकार की कृति है, उसके बाद देखिए योगिनी चित्र का संबंध किस शैली से है, पहाड़ शैली का मुख्य केंद्र क्या है, उसके बाद बंगाल शैली के प्रवर्तक कौन है। तो ये छह क्वेश्चंस आपको तीन नंबर के जो कि आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप, इस तरह के आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद जो क्वेश्चन नंबर दो है उसमें रिक्त स्थान की आपको पूर्ति करना है। ये भी आधा आधा नंबर का है और ये दो नंबर का आएगा। तो तीन नंबर के हो गए जो कि ऑप्शंस वाले और चार जो रिक्त स्थान वाले आएंगे। आप देख सकते हो मेडोना एंड चाइल्ड कृति किसकी है, तारीफ ए हुसैन शाही का चित्रण किस शैली में हुआ है, राधिका चित्र जो था उस चित्रकार की कृति कौन सी है, महाराष्ट्र की कला किसके लिए प्रसिद्ध है, इस तरह के। उसके बाद जो स्टूडेंट्स जो प्रश्न नंबर तीन आएगा अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, जिनका उत्तर आपको एक पंक्ति में देना है, वो भी आधे आधे नंबर के होंगे। जैसे महाभारत के फारसी अनुवाद को किस नाम से जाना जाता है, नुजुम अल उल्म किस शैली की रचना है, पहाड़ शैली की उपशैलियों के नाम लिखिए, अठारह सौ छियानवे में कलकत्ता स्कूल प्राचार्य कौन बने? कलकत्ता कला का समूह का गठन कब किया गया? मिथिला कला का संबंध किस स्थान से है? तो छह प्रश्न ही ये आएंगे। तो कहने का मतलब तीन नंबर के हो गए आपके ये अति लघु उत्तरात्मक, दो नंबर के हो गए आपके रिक्त स्थान की पूर्ति वाले पाँच, और तीन नंबर के हो गए अवसदय वाले। तो आठ नंबर के ये छोटे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आपका पेपर होगा चौबीस नंबर का। चौबीस में से आठ नंबर छोटे क्वेश्चन होंगे। अब सेक्शन बी देखिए, जिसके आंसर आपको चालीस शब्दों के अंदर देने होंगे। और ये देखिए तीन बट्टे चार के रूप में है। प्रत्येक प्रश्न का सही जवाब देने पे आपको पूना एक नंबर आपको मिलेगा। जैसे पश्चिम भारतीय चित्रकला को अन्य किस नाम से जाना जाता है? पाल शैली के प्रमुख केंद्र लिखिए। बारहमासा से आप क्या समझते हो? रसिक प्रिया के बारे में लिखिए। पहाड़ी शैली के मुख्य चित्रकारों के नाम लिखो। नायिका भेद क्या है? कंपनी शैली किसे कहते हैं? राजा रवि वर्मा के मुख्य चित्रों के नाम बताइए। राम किंकर बेंज के बारे में आप क्या जानते हो? अमृता शेरगिल के बारे में भी लिखिए। तो ये तेरह तक के जो प्रश्न है ये हो गए। उसके बाद देखिए सेक्शन सी, जिसके उत्तर आपको डेढ़ सौ शब्दों के अंदर देना होगा। प्रत्येक प्रश्न का जो सही जवाब दोगे तो आपको डेढ़ नंबर मिलेगा। जहांगीर काल में चित्रकला का सर्वाधिक विकास हुआ, उपरोक्त कथन पर अपने विचार लिखिए। बीजापुर चित्र शैली के बारे में आप क्या समझते हैं? उसके बाद पिठोरा चित्रकला के बारे में विस्तार से लिखिए। ये तीन प्रश्न आपको डेढ़ सौ शब्दों के अंदर देने होंगे। अब सेक्शन डी देखिए, जो कि ढाई सौ शब्दों के अंदर आपको उत्तर लिखना है और प्रत्येक सही उत्तर करने पे आपको दो नंबर मिलेगा प्रत्येक प्रश्न पे। इसमें जो प्रश्न होगा वो अथवा वाला भी होगा। जैसे राजस्थानी चित्रकला शैली का परिचय देते हुए राजस्थानी शैली की दो उपशैलियों के बारे में लिखिए। अथवा में एक प्रश्न और है, राजस्थान की प्रारंभिक चित्र शैली मेवाड़ शैली के बारे में विस्तार से लिखिए। उसके बाद भारतीय आधुनिक कला के बारे में विस्तार से लिखिए और अथवा में मिलेगा भारतीय आधुनिक कला में कला समूह की महत्वपूर्ण भूमिका के बारे में लिखिए। तो स्टूडेंट्स, ये रहा आपका चित्रकला का मॉडल पेपर। अगर आपको और चित्रकला के महत्वपूर्ण मॉडल पेपर चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो मॉडल पेपर से रिलेटेड डाली जाए सबसे पहले उस वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you very much.